नमस्कार, स्वागत है आप सभी का CIT and CIT के लाइव फोन इन कारिक्टरम में मैं हूँ तन्वी कुराना और नवी कक्षा के सभी छात्र इस वक्त हमें देख रहे हैं PME विद्या चानल नमबर 9 पर आज हम विद्यान की कक्षा में बाचीत करेंगे चाप्टर नमबर 15 और चाप्टर का नाम है खादे संसाधनों में सुधार यानि की Improvement in Food Resources हम अनिक तरह के फूड जो खाना है वो खाते हैं हमारे आसपास बहुत कुछ है ऐसा जो हमें खाने के बारे में जानने की जरूरत है और किस तरह से जो खादे संसाधन हैं उन्हें हम सुधार सकते हैं यह क्या आपके हाथ में, क्या हमारे हाथ में, क्या किसान के हाथ में या किस के हाथ में इस बारे में भी हम हमारे इस कक्षा में जानकारी लेंगे और हमारे साथ एक महमान मौझूद है जो आपको बहुत कुछ बताने वाले हैं इस चैप्टर नंबर 15 के बारे में अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो हमें जल्दी से फोन कीजिए हमारा नमबर है 880-44-559 अगर आप हमें एमेल करना चाहें तो एमेल आइडी होगा dth.class9 at the rate ciet.nic.in चलिए और समय बिल्कुल बर्बार नहीं करेंगे और आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे आज के महमान स हमारे साथ हैं श्री सुषील कुमार जी स्वागत है सर आपका नमश्कार हैं पीजी टी इन बायोलजी केंद्री विद्याले अली गंज लखनाव उतर पतेश से पूचते हैं कि सर जो चाप्टर हैं आज हम क्या सीखने वाले हैं क्या पढ़ने वाले हैं जैसा कि आपने प्लांट्स पर कही झैसे हम लोग अश्रित रहती है हम कह सकते हैं कि हमे को आपको बोडी sert हम उस प्रेम्भर ह के लिए प्रोटीन की जरूरत होती है हमें और आपको सरीर को सुचारू रूप से चलाने के लिए कार्भो हाइडेट की जरूरत होती है हमारे सरीर को साही धंग से फंक्सन कायने के लिए फैट की जरूरत होती है तो यह जो भी सरीर के अलग अलग जो भी सिस्टम है उनको साही धंग से काम करने के लिए कि मेरे आपको इफिशेंटली काम कर सकें हमें कहीना कहीं से इस धर्दी पर पाय जाने वाले अलग अलग पेड़ पौधे जिव जन्तों से मिलने वाली उत्पादों पर निर्भा रहना पड़ता है और आध हम बात करेंगे किस प्रकार से हम इन खाद पदायतों में इंप्रूब्मेंट करके कहीं गुर्मत्ता पूर से इन में सुधाल लाकर अपनी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं तो चले से इस बात्षीत की शुरुवाद करते हैं और जैसे हम अपनी स्क्रीम देख सकते हैं एक प्रेजंटेशन आपने तयार की है और एक बहुती खूबसूरत सी पिक्चर हमें नजर आ रहे हैं जिसमें को और हमारी आपकी जनसंख्या है तो हमारी आपकी जनसंख्या लगबग्ण लगबढ़ ने एक परम ँगषन देख रहे होंगे आज की तारीख में अगर हम अपने देश भारत की ही बात करें तो लगभग 140 करोड से जादा लोग हमारे देश में ही हो चुके हैं और अगर हम दुनिया की बात करें तो लगभग 8 बिलियन लोगों की जनसंख्या है लगभग 8 बिलियन के आसपास लोग हैं इस धरती पर अब जुक रोगे एंद्ध करता है किसे परकार से हम गुनगरता पूरवा है, पुरवा, खाद समागने करें, जिससे कि हम इन सबी लोगों की ज़रूरतों को पूरा कर सकें। जैसा कि बच्चों आप जानते हो कि मेरी आपकी थाली में जो भी भोजन मिलता है उसमें प्रोटीन होता है, कार्भोईडेट होता है, फेट, मिनराल्स, विटामिन्स ये सारी चीजे होती हैं और ये हमें अलग-अलग धंग से पराप्त होती हैं जो भी हम लोग लेते हैं सो हम कह सकते हैं कि जो भी हमारी आपकी ज़रूरते हैं वो कहीना कहीं से क्रॉप्स से पूरी होती है या लाइव स्टॉक होती हैं इसके अलावा आपने देखा होगा जैसे पाल्ट्री और फीसरीज और बी कीपिंग और ये जो अलग-अलग अनिमल हस्वेंट्री के अंतरकत जो हम लोग करते हैं इनकी संख्या बढ़ाने का काम और इनको कहीना कहीं से रीरिंग और ब्रीडिंग करते हैं तो यहां से हमें और आपको अपनी जरूरतों वाला चीजें प्राप्त होती हैं अगर हम कहें कि मेरे आपके चारों तरफ जो कुछ भी हम और आप लोग प्रा कि अपने बच्चों देखा होगा कि राइस वीट मेज और मिलेट्स आपने सुना होगा यह और सौरगम और बच्चों आपने एक वर्ड बहुत आजकल बहुत ही ज्यादा चर्चा में हम लोग बात कर रहे हैं कोर्स ग्रेन की बोटे अनाजों की कहते हैं नहीं परियाप्त मात्रा में और कह सकते हैं बैलेंस इमाउंट में कार्भो हाइड्रेट प्रोटीन और फाइबर्स की समचित मात्रा पाई जाती है तो यह जो पूर्ब में इनको हम एंसेंट ग्रेन भी कहते हैं क्योंकि पुडाने समय से हमारे जो फोरफादर एंसेस्टर इसका पाकर सित हुए और आज के दौर में पुना हम लोग ऐसी सीरियल की तरफ जा रहे हैं जिनको हम कोर्स ग्रेन कहते हैं मोटे अनाज और इनके दौरा हमारे आपके सरीर के लिए बहुत यूपयोगी चीज़ें प्राप्त होती हैं हम आगर आज के लेक्चर में पल्सिस की बा प्रोटीन आप जानते हैं मेरे आपके सरीर में हर जगे प्रोटीन है मेरे बालो में प्रोटीन है मेरे नाखून में प्रोटीन है मेरी इसकिन और मेरे जो बूंस है उनमें प्रोटीन है और एयर में ब्लड में प्रोटीन है सो एवरिवेर प्रोटीन बनती कैसे है हम और कि दाल हो या फिर बीन्स हो सकती है या ग्राम हो सकते हैं या लेंटिल यह सब हमें प्रोटीन देते हैं तो जो वेजिटेरियन लोग होते हैं उनको इनसे प्रोटीन मिलती है और नॉन वेजिटेरियन सोर्सिस में फिर अलग अलग चीजें फिस और एनिमल प्रोडक्ट से भी तो आज आपी चुके हम क्रॉप की बात कर रहे हैं इसलिए हम पल्सिस में प्लांट्स की बात करेंगे हम ने आपने देखा होगा कि बहुत से बीज ऐसे होते हैं जो हम और आप लोग खाते हैं किसी दूसरे रूप में मतलब उन से मिलने वाले प्रोड़क्ट के रूप में ज मश्टर्ड ओयल एसी केस्टर ओयल का भी हम लोग अलग अलग प्रकार से प्रयोग करते हैं लिंसीड उयल संफ्लावर ओयल और यह सारे जो बी और hausamar तुक सैडियों में गराउंड नट का दहा बहूत प्रयोग करते हैं वाध्यों तो यह सब हमें फैट प्रदान करते हैं और ये हमारी डाइट का एक बहुत महात्पूर्ण हिस्सा है। हम लोग तमाम प्रकार की सबजीयां खाते हैं। उन सबजीयों से हमें कहीना कहीं से विटामिन्स और मिन्रेल मिलते हैं। जो विटामिन्स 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 हैं एक फैट सॉलीवल और वाटर सॉलीवल विटामिन्स होती हैं, हम् फ्रेश वेजिटेबेल से फूट से मिलती हैं और वहां बहुत सारी ऐसी क्रॉप हैं जिनने हम फोडर क्रॉप कहती हैं, जो हमारे जानवर होते हैं, उनको ओंकोल फोडों को नियुकांगवा बरसीम हुआ, ओता हुआ, सुटान ग्रास हुई, तो ये सारे जो होते हैं ये हमारे जो लाइव स्टॉक्स होते हैं जो हमारे पालतू जानवर होते हैं जनतू जानवरों को हम उनको चारा की रूप में देते हैं बच्चो आपने देखा होगी जो अलग-अलग प्रकार की जो क्रॉप्स होती है इनके लिए अलग-अलग प्रक को बवाई होगी लेकिन इसके पहले बरसाथ के बाद जून से लेकर अक्टूबर तक हम लोगों ने दूसरे प्रकार की क्रॉप देखी थी तो यह जो अलग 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 क्लाइमेटिक कंडीसन की ज़रूरत पड़ती है चाहे टेंपरेचर हो सकता है या डूरेशन आप युर्ट ये उसे हम कहते हैं थसे हम कहते हैं फॉटी जो हम कहाए जाती है जिनको कह सकते हैं जो पहली परकार की खृडब केलाती है 와 रम Caitlin अन्य यह जी इस अीक्राफ कर जब आरहस मांसून आथ एक हमारे याथ पर ौन्दास किसान दू अपने खेत में देखा हो मुंग इन सब की खेती की जाती है और ग्राउंड नट की तो यह जो खरीब क्रॉप के अंतरगत आती है प्यारे बचो और आप जानते हो जो अभी साइधियों का सीजन सुरू होने दस्तक दे दिया साइधियों नॉमबर से अब इस दोरान अगर आप अगर कभी भी अपने ग विंटर सीजन में बोया जाता है तो यह जो क्रॉप सोती है इनका अलग-अलग सीजन में हम बोते हैं और फिर उससे मिल जिबाले प्रोडक्त का उपियोग करते हैं अब अगर जैसे चावल होता है चावल तो इंडिया में पूरा जाता है पूरा साल बहुत सारे ऐसे अब जहां पर चावल बहुत जादा खाया जाता है तो क्या चावल की भी सीजनल खेती होती है बिलकोल बारिस के समय सीजन में जब बारिस दस्तक देती है जून से लेके और अक्टूबर के बीच में चावल के रूप में पहले धान की खेती की जाती है फिर उसकी धान्स के प्र बहुत अच्छा प्रोड़क्शन होता है विशिसका हमारे देश में एक राज्ज है जिसे धान का टोरा कहती है आप सब लोग जानते होंगे उसे चाथिजगर का जाता है जो पहले युनाइट जो मद्द प्रदेश था उसका पाइट और आज ये अलग राज्ज के रूप मे हैं तो और चावल के बिना हम और आप लोग अपने भोजन की कलपना नी कर सकते हैं हम लोग अलग अलग रूप में चावल का इस्तिमाल करते हैं और चावल से हमें और आपको का रूप में जो फूड का एक कंपोनेंट है वो हमें प्राप्त होता है अब जो अभी दुनिया हम कह सकते हैं कि improvement किया जा रहा है crops में और इनको अगर हम देखा जाये तो इसके तीन activities के द्वारा हम crop को हम improve करते हुए देख सकते हैं एक होता है crop variety improvement बच्चो दूसरा होता है crop production improvement और तीसरा होता है crop protection improvement अब हम एक एक करके आपको बताएंगे कि किस परकार से अलग अलग डंग से यह crop improvement किया जाता है जैसे पहले परकार का जो डंग है जिसे हम crop variety improvement कहते हैं इसमें जो crop की variety को improve किया जाता है उसमें जो scientist या हमारे plant breeders होते हैं या हमारे जो नसील किसान है वो ऐसी फसलों का चुनाव करते हैं जिनमें good trade पाए जाते हैं good variety पाए जाती मतलब तर्म अबदी उनमें ज्यादा मात्रा में उत्पादन हो रहा है या उनके अंदर किसी बीमारी से लहने की सकती है या फिर उनमें पानी की कमी में वो बहुत अच्छे से ग्रो हो सकते हैं या जो बदलती हुई जो आज की क्लाइमेटे कंडिशन है उनके कम प्रभाव देखा जा रहा है तो इसमें क्या करते हैं इसमें सबसे पहले ऐसी बैराइटी को सिलेक्ट किया जाता है जिनमें good characters हो और फिर उन प्लांट्स के बीच में hybridization कराए राता है और hybridization में बच्चों क्या करते हैं कि genetically dissimilar plants को cross करते हैं जिससे कि देखते हैं कि जो हमने useful character जो सिलेक्ट किया था वो useful character या desirable character जैसे कि हो सकता है हाई इल्ड हो सकती है good quality हो सकती है तो यह जो हमने चुने थे वो उन फसलों में हमारी hybridization experiment के द्वारा आ जाएं अब जो hybridization होता है जिसे हम संक्रान कहते हैं तो यह inter varietal भी हो सकता है इंटर स्पेस्पिक भी हो सकता है और इंटर जेनरिक भी हो सकता है बच्चों इंटर मींस होता है in between तो आप समझ पा रहे होंगे inter varietal means हुआ कि ऐसा hybridization जिसमें की different varieties के बीच में hybridization करवाया जा रहा है inter-spacific means inter means in between and specific means between two different species so hybridization is carried between two different species and another more is the intergeneric so inter means in between and generic genera so the hybridization takes place between different genera so in this way plant breeders and farmers as well as scientists may develop the good characters variety that is having higher yield or disease resistance or drought resistance बच्चों आज के दोरान आपने सुना होगा कि आज की दोरान हमारे वैज्यानेक विसेश का जो बाइटेकलोजी और जनेटिक इंजिनिंग के चेत्र में काम कर रहे हैं उन्हें आपने सुना होगा कि वो हैं वो जनेटिकलिई मोडिफाइड क्रॉप्स को बना रहे हैं अपने कुछ इसी कृप को नम सुना होगा जैसे भारत में एक्रॉप जेनिटिकलिए मोडिफाइड क्रॉप जो जीसको परमिट मिला है वो कोई भी फसल का उप्योग करते हैं तो उसमें कई बार चोटी चोटी कीड़ लग जाते हैं तो उसमें कई बार चोटी चोटी कीड़ लग जाते हैं अपने देखा होगा जिसे आम भासा में सूंडी कहते हैं अमनों ने बैगन में देखा होगा कॉली फ्लावर में देखा होग और कपास मेरी या अलग अलग फस्लों में लग जाती वैग्यान को ने कुछ ऐसे प्रियोग किये और एक बैक्टिरिया होता है उस बैक्टिरिया को बैसलस थुरिंजियंसिस कहते हैं और उससे एक जीन निकाला और उस जीन के अंदर यह गुण होता है कि वह एक ऐसे टॉक्स जीन पहुंच जाता है उसे हम बीटी कोटन कहते हैं और आपको बड़ी खुशी होगी तानवी जी की दुनिया के अलग अलग हिस्नों में बीटी ब्रिंजिल बीटी कोईन तो यह अलग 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 फस्ले अब धीरे आ रही है इस पर तमाम डिवेट चर रही है जब यह सा खतम हो जाए और इससे कहीं न कहीं से किसान लाबानवेत होंगी हम देख सकते हैं कि क्रॉप वेराइटी का इंप्रूब्मेंट हम कर सकते हैं हाई रिल्ड के लिए या फिर बहुत सारे ऐसे फैक्टर होते हैं जैसे कि इंसेक्ट हुआ कोई डिजीज हुई या अन्वांट गाइट इंसेक्ट जो नुक्सान पोंचा रहे है, ये बियोटेक एक प्रकार की फैक्टर के लाती है और ये बियोटेक फैक्टर में प्लांट को, सपोझ, there is a heat condition around the field where the plants are growing or there is the cold condition or salinity as well as first. So, nowadays, scientists are trying to make such a plant which are able to bear the cold stress, which are able to bear the frost stress or they are frost resistance. और आप जानेंगे कि salinity में भी ग्रो हो सकते हैं, मतलब जहां पर नमकीन भूमी हैं, वहां पर भी ऐसे modified plant ग्रो हो सकते हैं, जो बनाए जा रहे हैं, generally modification के द्वारा. हम आपने देखा होगा तानवी जैसे आज नॉम्बर के माय में गेहु को बोएंगे और ये फरवरी के लास्ट में काटना स्टार्ट होगा, और मार्च के प्रथम सब्ता है, और 15 मार्च या जीस मार्च तक हमारे किसानों के घरों तक गेहु पहुंचता है, इस दौरान ग्रों माल्टिपल क्रॉप इन येर, मतलब जब हम इसका ताइम ड्यूरेशन कम काया देंगे, मतलब जहां चार महीने में हमें अगर रभी की क्रॉप मिर रही है, मालने गेहु की फसल तयार हो रही है, तो अगर वो देड़ या दो महीने में होने लगे, तो कुछ ऐसे पर और कुलमला के जो ये इस परकार की जेनिटिकली मॉडिफाइड क्रॉप बनाई जाती हैं, ये अलग-अलग डिफेंट क्लाइमेटिक कंडिशन में ग्रो हो सकती हैं, और सबसे बड़ी बात है कि इन में जो हम चाहती हैं अगर देखने को मिलते हैं, जैसे हम अगर टॉल प करेक्टर या फिर हमें कोई सी प्लांट में ड्वार्फनेस क्रियेट करना है तो वह भी हमें देखने को तो हम अगर ग्याने किसमें करते हैं अलग-अलग परिवर्तन इंप्रूब क्वाल्टी के रूप में भी हम मॉडिफिकेशन देख सकते हैं तानुई जी जब हमारे ब करते हैं तो उसके अंदर बीटा केरोटिन का एक जीन डाल दिया बीटा केरोटिन विटामिन ए का इनक्टिव फॉर्म प्रीकरसर होता है तो ऐसा चावल सुने रहा हो गया तो तानुई जी आप सोच सकते हैं कि अगर में और आप चावल खाएं तो चावल से मुझे और अलग अलग प्रिकार से परवरतन करके और ऐसी नई नई फसलों को बना रहे हैं तो यह को प्रिकार का जो क्रॉप क्रोड़क्शन जो मैनेजमेंट है उसमें हम कह सकते हैं कि हमारे जो साइंटेश्ट वैज्ञाने और जो भी सोत कहता हैं न्यूटिशन के लिए अलग आश्रान कर न्यूटियंट का सो यह विल वे सप्लाइद तू डा क्रॉप चो अफ्ल अप्लांट गैट डेटी अन्यूट्रेंट फॉम एर वार्टरेंज स्वाटारेंजय तो तो टो टो जिएटिन न्यूटियंट हमारे जो ज़डूरी होते हैं प्लांट के लिए और उन् पर इंप बच्चों जब हम और आप लोग मिलेंगे तब हम आपको बताएंगे कि यह जो सोलर न्यूट्रियंट है इनमें से कुछ न्यूट्रियंट ऐसे होते हैं जिनकी ज़्यादा मात्रा में जरूरत होती है और प्लांट्स कोवा कहलाती है जैसे कार्बन हो गिया ऑगया नाइटोजन, फॉस्पोराग, पोटेशियम, कैलसियम, मैंगनेशियम, सलफर यह स्वाइल से और कुछ बाटर से मिलते हैं कुछ बहुत सूख्ष मात्रा में जरूर्यत होती है उन्हें हम माइक्रो न्यूट्रियंट कहते हैं जैसे मैंगनेश, बोरान, जिंक, कॉपर, मॉलिविडन, क्लोरीन तो यह कुलमलाके बहुत जरूरी है और वह न्यूट्रियंट कहीं पहुंचे और मेरे आपके सरीर के भला करते हैं और मेरे आपके सरीर के साही रंग से फंक्षन काहिने में मदद करते हैं कॉलमलाके बच्चों, आज आप सम्जें, क्यों जरूरूरत पड़ी हमको क्रॉप ब्राइटी की इफ्रूदमेन कौर्वेंट कहीं और अलग अलग प्रकार से किस परकार से कोछ पी आप उछना चाहते हैं जो शुदार के सी अधध में में कैरे में जए कि सर ने तीन काटिगरी इस बताई क्रॉप वराइटी इंपरॉवमेंट until प्रॉप्रोटक्शन के लिए अगर अगर आपके पास कोई भी सवाल नहीं तो जलदी से हम तक पहुचा सकते हैं आप आप देख रहे हैं पीम इविद्या चानल नुबर 9 और इस कारिक्रम को हम यहीं समात करते हैं यहीं बहुत कुछ जाना विज्यान के इस कारिक्रम में पर थोड़ी देर में उर्दू के एक कारिक्रम के साथ हाजर होंगे जहां हम एक नजम पर चर्चा करेंगे और नजम है एक आर्जू तो चलिए अपने सवाल आप हमें जल्दी से भीज तीजे और साथ ही साथ PME विद्या चानल्स देखते रहें बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से हम आपको करना चाहेंगे अपना ध्यान रखिएगा नवस्कार